अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम mitosis, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। mitosis का मतलब है एक सेल से दो सेल्स का बनना, they are mitosis है। एक से दो सेल्स का बनना mitosis है। सोमैटिक सेल्स के अंदर आपको mitosis नजर आती है। Haploid as well as diploid cell, दोनों तरह के सेल जो हैप्लोइड है और डिप्लॉइड, ये दोनों डिवाइड हो सकते हैं mitosis से। यहाँ पे अगर mitosis हो रही है तो सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम रहते हैं डॉटर सेल्स के अंदर, मतलब नंबर ऑफ क्रोमोसोम चेंज नहीं होते, सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम रहते हैं डॉटर सेल्स के अंदर। ये अगर सारी खसूसियात किसी डिवीजन में नजर आती है तो इस डिवीजन का नाम क्या है, mitosis है। अगर देखें तो mitosis को दो में डिवाइड किया गया, karyokinesis और cytokinesis, ये दो फेज हैं। कैरियो का मतलब होता है न्यूक्लियस, काइनेसिस का मतलब डिवाइड होना, और साइटो का मतलब होल सेल है, और काइनेसिस का मतलब डिवाइड होना। अगर इन्वॉल्व होना the division of whole cell, अगर पूरा सेल डिवाइड हो रहा है तो उस दौरान cytokinesis हो रही है। अगर मैं कहता हूँ involve the division of nucleus, अगर न्यूक्लियस डिवाइड हो रहा है उस दौरान आप क्या कहेंगे, karyokinesis है। पहले देखते हैं karyokinesis को। Karyokinesis परफॉर्म करने वाले स्ट्रक्चर का नाम माइटोटिक अपरेटस है। माइटोटिक अपरेटस कंपोज होता है स्पेशल स्ट्रक्चर से, और वो स्पेशल स्ट्रक्चर का नाम है माइक्रोट्यूब्यूल्स, जिसमें एस्टर माइक्रोट्यूब्यूल आ जाते हैं और स्पिंडल माइक्रोट्यूब्यूल्स आ जाते हैं, और इनसे मिलकर क्या बनता है, माइटोटिक अपरेटस। और माइटोटिक अपरेटस क्या परफॉर्म करता है, karyokinesis है। अगर देखा जाए तीन सेट्स हैं माइक्रोट्यूब्यूल्स के जो रेडिएट होते हैं सेंट्रियोल से, ये बड़े इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी है। सेंट्रियोल से तीन सेट है माइक्रोट्यूब्यूल्स को जो रेडिएट होते हैं। जो माइक्रोट्यूब्यूल है किससे मिलकर बनता है, आरएनए से और ट्यूबुलिन प्रोटीन से, ये भी एमसीक्यूज है। माइक्रोट्यूब्यूल किससे मिलकर बनता है, आरएनए और ट्यूबुलिन प्रोटीन। अब वो तीन सेट माइक्रोट्यूब्यूल के कौन से हैं, एक का नाम एस्ट्रल है और एक का नाम काइनेटोकोर स्पिंडल फाइबर है और तीसरे का नाम पोलर स्पिंडल फाइबर है। एस्ट्रल क्या है, ये आपके सामने जो धागे मैंने निकाले हैं साइडों पर, ये एस्ट्रल है। Astral forms means star like, जो स्टार लाइक स्ट्रक्चर होगा आप इसको एस्ट्रल माइक्रोट्यूबुल्स कहेंगे। काइनेटोकोर स्पिंडल फाइबर कौन से होते हैं, जो अटैच होते हैं क्रोमोसोम से, वो काइनेटोकोर स्पिंडल फाइबर हैं। और जो इंटर इंटरडिजिटेट करते हैं, जो दोनों जगह पे पकड़ के रखते हैं पूरे जाल को, ये जो दोनों जगह पकड़ के रखने वाला इंटरडिजिटेट विद रिस्पेक्टिव पोल, अपने अपने पोल की तरफ, आप उसको कहते हैं पोलर स्पिंडल फाइबर है। तो आपने ये पहचान लेना कि इंटरडिजिटेट रिस्पेक्टिव पोल आए तो पोलर स्पिंडल फाइबर है, क्रोमोसोम के साथ अटैच हो काइनेटोकोर स्पिंडल फाइबर है, और जो स्टार लाइक है आप उसको एस्ट्रल माइक्रोट्यूबुल का नाम देते हैं। और इन तीनों को मिलाओ तो क्या बन जाता है, माइटोटिक अपरेटस। ये जो पूरा जाल जो मैंने नेटवर्क सा बनाया है ये माइटोटिक अपरेटस है। ये एस्ट्रल आ गया, ये काइनेटोकोर स्पिंडल फाइबर जिसके साथ क्रोमोसोम अटैच है, जिसने दोनों पोल को पकड़ के रखा है, ये पोलर स्पिंडल फाइबर आपके सामने आ गया। और तीनों को बुलाओ तो क्या बनता है, माइटोटिक अपरेटस है। ये जो माइटोटिक अपरेटस है इसका रोल क्या है, ये अलाइनमेंट करना, अटैचमेंट करना, मूवमेंट करवाना क्रोमोसोम को, ये जिसका रोल है उसका नाम क्या है, माइटोटिक अपरेटस। अलाइनमेंट का मतलब अरेंज करना, अटैचमेंट करवाना और मूवमेंट करवाना क्रोमोसोम्स को, ये रोल है माइटोटिक अपरेटस का। पर माइटोटिक अपरेटस में क्या क्या आता है? ये तीन स्पिंडल फाइबर आते हैं जो मैंने आपके सामने बताए हैं। काइनेटोकोर स्पिंडल फाइबर जो क्रोमोसोम के साथ है, जो पोल को पकड़ के रख रहा है पोलर स्पिंडल फाइबर है, और जो स्टार लाइक है आप इसको एस्ट्रल माइक्रोट्यूब्यूल का नाम देते हैं। अब ये जो आपके सामने karyokinesis है इसको तीन में डिवाइड कर दिया, prophase, metaphase, anaphase और telophase. बहुत आसान है बेटा। क्रोमेटिन ये विजिबल होता है इंटरफेज में, इंटरफेज में आपको क्रोमेटिन नजर आता है जो network of fine thread like structure है। अब इंटरफेज तो नहीं है, अब कहां पे आ गया mitosis के अंदर, और mitosis का कौन सा फेज है? prophase है। यहाँ पे क्रोमेटिन किस में चेंज हो जाएगा? क्रोमोसोम में, मतलब विजिबल होगा बिगिनिंग ऑफ prophase. तो prophase में आपको क्रोमोसोम नजर आता है, क्रोमेटिन नजर नहीं आता। क्रोमोसोम ये आपके सामने है, इसके दो डंडों को क्रोमेटिड्स कहते हैं जो कि थ्रेड लाइक हैं, और इसका जो साइज है 0.25 से लेके 50 माइक्रोमीटर है। आपके सामने ये एक सेल था जो mitosis करने वाला है, जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी नजर आ रही थी, न्यूक्लियोलस भी नजर आ रहा था, न्यूक्लियर मटेरियल भी नजर आ रहा था। जैसे ये mitosis के prophase में जाता है तो ये सब कुछ खत्म हो जाता है और माइटोटिक अपरेटस नजर आता है। मतलब prophase के अंदर डिसअपियर हो जाएगा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, डिसअपियर हो जाएगा न्यूक्लियोलस, और यहाँ पे न्यूक्लियर मटेरियल कहाँ पे आ जाएगा? साइटोप्लाज्म के अंदर, कम्स आउट इन साइटोप्लाज्म है। अगर ये करैक्टरिस्टिक्स नजर आ रही हैं तो आप इसको कहेंगे कौन सा फेज है बेटा? prophase है। जैसे ही कंप्लीट होगा सेल आगे चला जाएगा metaphase के अंदर। metaphase में पहले मैं ये बता दूं, ये क्रोमोसोम के जो दोनों स्ट्रैंड है आप इसको क्रोमेटिड कहते हैं। जो आर्म्स और क्रोमोसोम है क्रोमेटिड है। जहां पे दोनों क्रोमेटिड अटैच होते हैं उस पॉइंट का नाम सेंट्रोमेयर है। इसको प्राइमरी कंस्ट्रक्शन भी कहते हैं, और ये एक ऐसी साइट है जहां पे क्रोमेटिड्स अटैच होते हैं। तो जहां पे दोनों बाजू जुड़ते हैं उस जगह को सेंट्रोमेयर कहते हैं या प्राइमरी कंस्ट्रक्शन का नाम भी देते हैं। इस सेंट्रोमेयर के साथ जो धागा लगा है, जो स्पिंडल लगा, उसका नाम क्या है? काइनेटोकोर स्पिंडल फाइबर है। मैंने आपको बताया भी था जो क्रोमोसोम के साथ अटैच होता है काइनेटोकोर स्पिंडल फाइबर है। ये जो आपके सामने एक प्रोटीन है, इस प्रोटीन का नाम क्या है? काइनेटोकोर प्रोटीन है, जो किसके साथ जुड़ी है? सेंट्रोमेयर के साथ, और इस प्रोटीन के साथ अटैच है ये स्पिंडल फाइबर। ये आपने बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट को याद रखना है। सेंट्रोमेयर ये है जहां पे क्रोमेटिड्स दोनों आपस में जुड़ते हैं, दोनों बाजू आपस में जुड़ती है, सेंट्रोमेयर है। सेंट्रोमेयर के साथ प्रोटीन है, काइनेटोकोर प्रोटीन है, और उस प्रोटीन के साथ क्या अटैच है? काइनेटोकोर स्पिंडल फाइबर है। तो सेंट्रोमेयर के पास स्पेशल अरेंजमेंट है डीएनए बेसिस की और प्रोटीन की, और इस प्रोटीन का नाम है जो सेंट्रोमेयर के पास मौजूद होती है काइनेटोकोर प्रोटीन है, और इसके साथ अटैच होने वाले स्पिंडल फाइबर का नाम क्या है? काइनेटोकोर स्पिंडल फाइबर है। अब यहाँ पे देखना है इस फेज की पहचान क्या है। क्रोमोसोम सेंटर पर आ जाते हैं, अगर ये सेंटर पे अरेंज हो जाएं आप इसको metaphase कहते हैं, मतलब arrangement of chromosome at equator, centre पे क्रोमोसोम का आ जाना, देन फॉर्म अ प्लेट, और ये एक प्लेट बन जाती है। इस प्लेट का नाम क्या? माइटोटिक या इक्वेटोरियल प्लेट है। और अगर ये स्ट्रक्चर आपको नजर आ जाए तो सेल कहां मौजूद है?
Metaphase में मौजूद है। जब ये प्लेट बन जाती है, बनने के बाद सेल आगे चला जाता है और अगले फेज का नाम क्या है, anaphase है। anaphase में देखिएगा, गौर से समझेगा, ये देखें एक तरफ काइनेटोकोर स्पिंडल फाइबर यहाँ पे फोर्स लगाएगा और दूसरी तरफ काइनेटोकोर स्पिंडल फाइबर यहाँ पे फोर्स लगाएगा और ये दोनों बाजू जो क्रोमेटिड्स हैं ये सेपरेट हो जाएंगे। एक क्रोमेटिड इधर चले जाएगी और दूसरी क्रोमेटिड इधर चले जाएगी। ये दोनों का सेपरेशन करना, इस फेज का नाम है anaphase. इसीलिए इसको क्रिटिकल फेज कहते हैं, जिसमें काइनेटोकोर स्पिंडल फाइबर कॉन्ट्रैक्ट होता है, पोलर स्पिंडल फाइबर इलोंगेट होता है। जैसे कॉन्ट्रैक्ट होगा, इलोंगेट होगा, एग्जर्ट होगी फोर्स, एक फोर्स लगाई जाएगी और उस फोर्स का काम होगा सेपरेट करना बोथ क्रोमेटिड्स को, तो दोनों सेपरेट हो जाएंगे क्रोमेटिड्स। ऐसी फोर्स को जनरेट करने के लिए पोलर को इलोंगेट होना पड़ता है और काइनेटोकोर को कॉन्ट्रैक्ट होना पड़ता है, फिर दोनों ये सेपरेट होते हैं। ऐसे फेज को नाम देते हैं, they are called anaphase है। telophase में क्या होगा, बेसिकली telophase prophase के लिहाज से रिवर्स है। यहाँ पे जो कुछ मैंने prophase में बताया था यहाँ पे उसका उल्ट होगा, मतलब रीअपियर होगा, दोबारा बन जाएगा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, रीअपियर होंगे न्यूक्लियोलाई, साइटोप्लाज्म फिर दोबारा लेस विस्कस हो जाएगा। हाँ, एक सेल के अंदर कितने न्यूक्लियाई बन जाएंगे, दो न्यूक्लियाई बन जाएंगे। आप इस फेज को नाम देते हैं, they are called telophase है। तो ये आपके सामने मैंने telophase बताया, उससे पहले anaphase था, उससे पहले metaphase था, उससे पहले prophase था। आपको mitosis का मैंने एक पोर्शन कंप्लीट कर दिया, उसका नाम karyokinesis है। इंशाल्लाह जो अगला मेरा टॉपिक होगा वो mitosis की क्या होगी, cytokinesis है, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक होगा। तो karyokinesis कंप्लीट हो गया, अगला टॉपिक हमारा कौन सा आएगा, cytokinesis होगा। जज़ाकल्लाह खैर।